नमस्कार, आप देख रहे हैं Followup. मैं हूं सन्नी सारद और इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। खबर यह है कि रांची से पांच बार भाजपा के सांसद रहे रामटहल चौधरी ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। अब से थोड़ी ही देर पहले दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित हुआ और प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद रामटहल चौधरी ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। कल ही Followup ने आपको ये जानकारी दी थी कि रामटहल चौधरी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं, कांग्रेस के नेताओं से उनकी मुलाकात हो रही हो रही है। कल ही मुकुल वासनिक जो महासचिव हैं उनसे उनकी मुलाकात दिल्ली में हुई थी और आज ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि रामटहल चौधरी कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। कल जैसा कि आप जानते हैं कि तीन लोकसभा सीट पर कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की थी, खूंटी, लोहरदगा और हजारीबाग। रांची सीट को होल्ड पे रखा गया था और अब रामटहल चौधरी के शामिल हो जाने के बाद मामला काफ़ी दिलचस्प हो गया है। अब सवाल ये है कि क्या रामटहल चौधरी रांची से कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे या फिर सुबोधकांत सहाय को ही पार्टी उम्मीदवार बनाएगी? आज घोषणा होगा या फिर नहीं होगा, अब इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है। और कल हम लोगों ने यह भी बताया था कि भाजपा के चार बड़े नेता मोदी परिवार को छोड़ सकते हैं और किसी दूसरे परिवार या तो कांग्रेस या झारखंड मुक्ति मोर्चा में आ सकते हैं। तो एक विकेट तो गिर गया है, एक बड़े नेता जो पांच बार से भाजपा के सांसद रहे वे कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। संजय, रामटहल चौधरी कांग्रेस में शामिल हो गए, इसको कैसे देखते हैं? क्या माना जाए कि अब रामटहल चौधरी कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे रांची से?
देखिए, अभी ना एक बोला जा सकता है कि रामटहल चौधरी उम्मीदवार ही होंगे और ना ही उनकी उम्मीदवारी की दावेदारी को खारिज किया जा सकता है। इसको ऐसे समझिए, जब हम लोग 24 घंटे भी नहीं हुए हैं, एक वीडियो मैं, आप और मनोज पांडे तीनों मिलकर के शूट कर रहे थे, उस दौरान भी मैंने बोला था कि चार सीटों पे जो है आज संभावना है कि नाम का ऐलान हो जाना है। उसमें एक रांची सीट की भी बात थी और बाकी के जो तीन अनाउंस हुए।
हम्म।
रांची सीट इसलिए होल्ड किया गया, जिसका जिक्र भी मैंने किया था कि रामटहल चौधरी को ज्वाइन करना है, और हुआ यही, सुबोधकांत सहाय का नाम तय हो चुका था लेकिन रामटहल चौधरी को ज्वाइन कराया गया। अब रामटहल चौधरी को ज्वाइन कराने के पहले रांची सीट को होल्ड कर देना एक चीज़ का तो संकेत जरूर है कि हो सकता है कि ये भी उम्मीदवार बन सकते हैं, लेकिन क्या बात हुई है पार्टी के अंदर, अभी इसको इस तरीके से नहीं दावा किया जा सकता है कि रांची से वही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन रांची से उनकी दावेदारी क्यों की जा रही है, उसके पीछे का भी तर्क जो है जनता को समझना चाहिए, क्योंकि पांच दफ़ा जो है वो चुनाव लड़े रांची से और वो चुनाव जीत करके आए। वैसे समय में जब बीजेपी की स्थिति पूरे देश भर में गिने चुने जगहों पे हुआ करती थी, बीजेपी के कुछ ही सांसद हुआ करते थे, उस समय से रामटहल चौधरी जो है भाजपा का झंडा बुलंद करते आए हैं।
हम्म। जीतते आए।
2014 में भी ये चुनाव जीते थे, 2019 में इनका टिकट काट करके संजय सेठ को टिकट दिया गया था, जो दो, 2019 में जीते और 2024 में फिर से संजय सेठ को टिकट दिया गया है।
इनकी टिकट कटने के बाद ये बीजेपी का दामन छोड़ दिए थे और बीजेपी से बगावत करके जो है निर्दलीय चुनाव लड़े।
निर्दलीय चुनाव। हम्म।
लेकिन निर्दलीय चुनाव लड़ने के दौरान जो हुआ ये कि इनकी जो राजनीतिक हैसियत, जो एक ताकत बताया जाता रहा है खास करके पूरे रांची लोकसभा एरिया में, वो निर्दलीय लड़ने पे बहुत ही छोटी सी दिखी और सिमट सी गई। मात्र उनतीस हज़ार वोट जो है इनको 2019 के चुनाव में आया। लेकिन दरअसल होता क्या है कि निर्दलीय लड़ना और पार्टी का सिंबल मिल जाना और उसमें ऐसे नेताओं का एक तरीके से मिल जाना किसी पार्टी में, वो काफ़ी अहम साबित हो जाता है तब जबकि आप थोड़े बहुत मार्जिन से चुनाव हार रहे हैं या फिर जीत रहे हैं।
सिंबल मिले। मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि निर्दलीय में जो स्थिति थी अब कांग्रेस में आ जाने के बाद वो बहुत बेहतर हो सकती है।
ये कांग्रेस का एक अपना वोट बैंक है और उसमें रामटहल चौधरी का जो वोट बैंक, देखिए होता क्या है, बिल्कुल देखिए चुनाव के दौरान होता क्या है सनी कि जो आपके चाहने वाले भी लोग हैं, अगर उनको ये लगता है कि आप चुनाव नहीं जीतने वाले हैं तो उसमें आपके चाहने वाले लोग भी छिटक जाते हैं।
हम्म। अपना सिंबल है, अपना बूथ मैनेजमेंट सब कुछ है।
अगर आप में वो क्षमता देखते हैं, वो ताकत देखते हैं, तो बाकी के लोग भी सिमट जुटते हैं आपके संख्या को देख करके। तो यहाँ पे महतो की जो संख्या है रांची लोकसभा में, वो एक बड़ा फैक्टर है।
हम्म।
और आप ना सिर्फ रांची में बल्कि आप देखिए कि पूरे झारखंड में जो सबसे जो वोकल जाति है वो महतो जाति है और वो अपने नेताओं के लिए और अपनी दावेदारी के लिए राजनीति में जो है काफ़ी संघर्ष कर रही है। जयराम महतो का आंदोलन आप देख लीजिए, उसमें संजय महतो मेहता जिस तरीके से हजारीबाग में प्रयास कर रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में अगर कांग्रेस पार्टी पहला तो एक जेपी पटेल को कैंडिडेट बना दी है, अगर रामटहल चौधरी को भी यहाँ से भी कैंडिडेट बनाती है कांग्रेस, तो एक मैसेज पूरे राज्य भर के महतो समुदाय के भीतर तो जाएगा ही। अब देखिए कि ये चुनाव कब कब जीते थे।
लेकिन आप जिसका ज़िक्र कर रहे हैं जयराम महतो तो इस बार तो जयराम महतो की तरफ़ से भी यहाँ कैंडिडेट है रांची में तो महतो वोट तो बिखरेगा फिर।
नहीं, वो ठीक है। देखिए अभी मैंने जो थोड़ा थोड़ी देर पहले जो आपको उदाहरण दिया कि अब जब आप चुनाव लड़ते हैं तो आपके अपने ही आपके प्यारे लोग, इवन आपके परिवार के लोग देखने लगते हैं कि क्या वाकई में सन्नी जीत सकता है कि नहीं जीत सकता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप देखिए ना कि मुखिया का चुनाव में, छोटा छोटा चुनाव, वार्ड का चुनाव में जो है अपना ही परिवार का लोग खिसक जाता है, तो ये तो पूरे समुदाय की बात हो रही है। लेकिन वो समुदाय ये जरूर कोशिश करता है, वो परिवार जरूर ये कोशिश करता है कि उसका अपना लोग जीते, लेकिन वो संख्या होना चाहिए। अब जबकि रामटहल चौधरी कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ेंगे तो बीते चुनाव जैसा हाल तो बिल्कुल ही नहीं रहेगा जो उनका निर्दलीय लड़ने से उनतीस हजार जो वोट आया था।
नहीं रहेगा। हम्म।
तो अब वो देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में चुनाव लड़े जीते भी, छियानवे में लड़े जीते, अंठानवे में लड़े जीते, निन्यानवे में जीते, उसके बाद 2014 में जीते। 2009 और 2004 का इलेक्शन जो है वो हार गए थे। एक बार बंधु तिर्की के चुनाव लड़ने से वो हारे और एक बार कोई एक और कोई मुस्लिम उम्मीदवार उम्मीदवार थे अख्तर अंसारी, उन उन्होंने कुछ वोट ज़्यादा ले आया तो उसकी वजह से जो है ये चुनाव हार गए।
हम्म।
एक फीसदी के अंतराल पे जो है उनकी हार हुई थी। तो आप ये समझिए कि रामटहल चौधरी की एक पकड़ तो ज़रूर है, जो व्यक्ति इक्यानवे से चुनाव लड़ता हुआ आ रहा है इस संसदीय सीट से, तो जाहिर सी बात है कि वो घर घर तक पहुंचा हुआ व्यक्ति है। तो ऐसी परिस्थिति में अगर रामटहल चौधरी को उम्मीदवार बनाया जाता है तो एक जो चीज़ है वो ज़रूर देखने को मिलेगा कि ये ज़रूर दिखेगा कि संजय सेठ के सामने कोई चुनाव लड़ रहा है। अगर रामटहल चौधरी के साथ कांग्रेस पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, अगर उसी तरीके से साथ देते हैं जैसे कि अब तक सुबोधकांत सहाय को साथ देते रहे हैं, तो हो सकता है कि संजय सेठ के सामने जो है मजबूती से रामटहल चौधरी लड़ाई लड़ता हुआ दिखाई दे सकते हैं।
हम्म।
अभी पहली लड़ाई तो कांग्रेस की यही है, जो पूरे देश भर में पीएम मोदी और उनकी जो पार्टी है बीजेपी, वो जिस तरीके से एक परसेप्शन क्रिएट कर दी है कि भाई हम तो 400 पार कर रहे हैं।
हम्म।
ये जो दो सौ बहत्तर का जो आंकड़ा है सरकार का, बहुमत का, वो तो बहुत छोटी बात है।
हम्म।
यहाँ तो हम 400 पार कर रहे हैं, 400 से नीचे अगर एक सीट आ जाए उसमें बीजेपी के लिए जो है अब इज्जत की बात है कि कहीं तीन सौ निन्यानवे ना आ जाए।
हम्म।
इस तरीके का एक परसेप्शन क्रिएट कर दिया गया है। हालांकि ये जो टारगेट होता है वो कार्यकर्ताओं के लिए टारगेट दिया जाता है। आपको याद होगा कि बंगाल में जिस तरीके से 200 का नारा दिया जा रहा था बीजेपी के तरफ से, और बाद में हाँ बाद में अमित शाह ने बाकायदा कहा भी कि वो तो कार्यकर्ताओं को एक तरीके से टारगेट दिया जाता है, एक टास्क दिया जाता है।
ताकि टारगेट दे के ही सामने वाला जो है नर्वस आ जा रहा है। हम्म।
तो सबसे बड़ी लड़ाई तो कांग्रेस की अभी ये है कि वो ये दिखाए कि हाँ हम भी लड़ाई में हैं।
हम्म।
यही वजह है कि रामटहल चौधरी जिनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो गई है, उनके आने भर से जो है रांची का सीट जो है होल्ड कर दिया गया है। अब उनको उम्मीदवार बनाया जाता है नहीं बनाया जाता है वो एक अलग बात है, लेकिन मैसेज जरूर दिया जा रहा है।
नहीं बनाया तो ये तो
आप देखिए ना, रविंदर पांडे कल जा कर के मिले, रामटहल चौधरी के साथ साथ उनको एक साथ ज्वाइनिंग कराया जा सकता था, लेकिन अलग अलग तरीके से जो है सबको कांग्रेस में एंट्री दिलाई जाएगी।
ताकि रोज अखबार में खबर छपे, मीडिया में बने।
और रो, हाँ बिल्कुल, और रोज एक मैसेज दिया जाए कि देखिए जो कांग्रेस का के अंदर जो है मोदी का जो परिवार है वो टूट करके आ रहा है, लगातार आ रहा है।
हम्म।
और कौन आ रहा है? जो पांच बार का सांसद रहा है। बाकायदा बोला गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि पांच बार के सांसद हैं।
हम्म।
तो आप इस तरीके से एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश। और देखिए चूंकि दिल्ली की जो ज्वाइनिंग है वो सिर्फ
लेकिन बीजेपी तो बोल रही है कि सर सब एक्सपायरी डेट वाले लोग उधर जा रहे हैं।
नहीं, ठीक है, ये बीजेपी बीजेपी तो बोलेगी, अगर यही चीज़ कांग्रेस से लोग बीजेपी में जाएंगे तो कांग्रेस वाले भी लोग यही बोलेंगे कि उनका अब कोई रोल नहीं रहा था राजनीति में इसलिए चले गए।
हम्म।
तो पॉलिटिकल बयान अलग है, लेकिन आप देखिए इसको, ये सिर्फ रांची की बात नहीं है ना, पूरे देश भर में ये जो एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश है। दिल्ली में ज्वाइनिंग हो रहा है रामटहल चौधरी का, तो अब दिल्ली के जो लोग हैं वो भी देखेंगे कि भाई कोई पांच बार का सांसद यहाँ आ रहा है। अब हाँ हाँ, अब अब उनको ये नहीं मालूम है कि वो बीजेपी में बीजेपी छोड़ चुके थे 2019 में, उनको ये नहीं मालूम है कि रामटहल चौधरी जब 19 में चुनाव लड़े तो उनका उनतीस हज़ार वोट आया।
बीजेपी का सांसद कांग्रेस में आ गया।
तो बाकी जगहों पे तो एक मैसेज ये जरूर देने की कोशिश करेगी कांग्रेस की भाई पांच बार के सांसद आए।
हम्म।
अब अगर रविंदर पांडे आते हैं तो वो भी बताया जाएगा कि पांच बार के सांसद हैं।
फिर पांच बार।
तो इस तरीके से पॉलिटिक्स में पहला जो और सबसे जो मजबूत पक्ष है वो परसेप्शन का है कि आप कैसे अपनी बात जो है जनता के दिलो दिमाग तक जो है पहुंचाते हैं कि क्या हो रहा है।
हम्म। तो आज क्या आज आ, किसी सीट की घोषणा हो सकती है? उम्मीदवार चर्चा थी कि चर्चा ये था कि जेएमएम अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर सकती है। साढ़े चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी था। और कांग्रेस की तरफ़ से क्या आज उम्मीदवारों का नाम सामने आ सकता है?
नहीं देखिए, अब चूंकि रामटहल चौधरी की ज्वाइनिंग हुई है तो चूंकि कल ही रांची का सीट का ऐलान भी होना था हजारीबाग, खूंटी और लोहरदगा के साथ साथ, तो अब हो सकता है कि देर रात तक अनाउंस्ड हो जाए या फिर 24 घंटे 48 घंटे के अंदर रांची सीट भी क्लियर हो जाए। लेकिन जहां तक बात झारखंड मुक्ति मोर्चा को लेकर के है तो झारखंड मुक्ति मोर्चा कल शाम तक जो है मतलब कि कांग्रेस पार्टी के अनाउंसमेंट के चार घंटा पहले तक झामुमो लोहरदगा के सीट पर जो है दावा करते रहा। सिर्फ वही एक मसला था झारखंड मुक्ति मोर्चा को लेकर के उनके पास, इस वजह से जो है वो अपनी सीट अनाउंस नहीं कर पा रहा था। अब जबकि कांग्रेस ने अनाउंस कर दिया है, उसके हिस्से में जो पांच सीटें हैं वो तय है, चाईबासा, जमशेदपुर, दुमका, राजमहल और गिरिडीह, ये पांच सीट है। आप झारखंड मुक्ति मोर्चा को कर देना चाहिए, चूंकि करना हाँ ये अभी तय नहीं है, चूंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा को करना है, जब तक ये लोग कर नहीं दें।
आज होगा कि नहीं ये क्लियर नहीं है। राम टहल के आने के बाद रांची रांची सीट पर घोषणा हो सकती है?
पंद्रह दिन पहले वही मैं बोल रहा हूँ कि रांची सीट पे आज देर रात तक हो सकती है घोषणा, या फिर अगले चौबीस अड़तालीस घंटे में वो घोषणा हो जाएगी।
हो सकती है।
इसमें अब कहाँ कहीं कोई द्वंद्व है नहीं। अब रामटहल चौधरी को ही पार्टी उम्मीदवार बनाएगी नहीं बनाएगी, अब उस पर मंथन होनी बाकी है।
मंथन होनी है चूँकि रा, रामटहल चौधरी जब अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे तो वो बोल रहे थे कि मैं इस कमिटमेंट के साथ नहीं आया हूँ कि मैं ही चुनाव लड़ूँगा। हालाँकि ये तो बोला जाता है ये एक सरकारी बयान टाइप से है।
ये हर कोई ये, ये हर कोई ये हर कोई देश के लिए आते हैं।
देश के लिए
जैसे ही ये लोग बीजेपी से कांग्रेस में जाएंगे तो देश को बचाने के लिए जाएंगे, कांग्रेस से बीजेपी में जाएंगे तो देश को बचाने के लिए जाएंगे। ये पिछला सत्तर बहत्तर साल से देश ही बचाया जा रहा है और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई ही लड़ी जा रही है।
भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के लिए आएँगे।
तो ये सब चलते रहता है। और पॉलिटिक्स में और ये जो चुनाव के दौरान पूरे देश भर की जो जनता है उसको मालूम है कि इस तरीके का उछल कूद जो है जारी रहता है। एक बयान मैं आपको बताता हूँ, लालू प्रसाद यादव जो राजद के सुप्रीमो हैं, वो जब उनके पार्टी के लोग जब उनका पा, उनकी पार्टी की ख़राब स्थिति चल रही थी तो छोड़ छोड़ करके जब भाग रहे थे तो टिकट बंटवारा के दौरान बाकायदा वो अनाउंस कर देते थे कि जिसको जहां भागना कूदना है तुम भाग जाओ, पहले ही भाग जाओ।
हम्म।
तो इस तरीके से सब लोगों को मालूम है कि जिसको टिकट नहीं मिलेगा तो वो नाराजगी में कहीं और जाएगा।
हाँ बिल्कुल, बीजेपी के नेता भले ही इधर उधर जा रहे हैं और इसे महागठबंधन के नेता बता रहे हैं कि देखिए मोदी के परिवार में किस तरह से टूट हुई है, लेकिन कोई भी अगर पहले उम्मीदवारों के नाम की घोषणा करता तो उसके पार्टी की यही स्थिति रहती।
जो महत्वाकांक्षी लोग हैं, जो उम्मीद लगाए बैठे थे कि उन्हें टिकट इस बार मिल सकता है, उन्हें जब टिकट नहीं मिलेगा तो वो कहीं और उम्मीद भरी निगाह से ज़रूर देखेंगे और वही हो रहा है। और जिस पार्टी को छोड़ के आ रहे हैं उस पार्टी के लोग भी उन्हें किसी बुरे नज़र से नहीं देख रहे हैं, क्योंकि वो जान रहे हैं कि इतने लंबे समय से मेहनत कर रहे थे या उम्मीद लगाकर बैठे थे कि उन्हें टिकट मिलेगी और फिर नहीं मिल रही है तो फिर वो कहीं जा रहे हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं। लेकिन चुनावी मैदान में जब आमना सामना होगा तो बयानों के तीर ज़रूर चलेंगे। तो फिलहाल रामटहल चौधरी कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। अब देखना है कि क्या कांग्रेस उन्हें रांची से उम्मीदवार बनाती है या फिर नहीं, और रामटहल चौधरी के बाद और किनका किनका नंबर सामने आता है जो कांग्रेस का दामन थामने वाले हैं। शुक्रिया।